आप सभी लोग जानते होंगे कि जब भी बिहार की राजनीति की बात होती है तो उसमें चिराग पासवान का नाम जरूर आप लोग लेते हैं। और आप देख रहे होंगे कि अभी किस तरह से इनके और चाचा के बीच खींचतान चल रहा है। तो यहाँ मैं मतलब इतना बता सकता हूँ कि देखिए आप लोग इसके उदाहरण भी रहे हैं। अब आपके मन में कई सवाल रहते हैं कि किसके पक्ष में ये वोटर जाएंगे, जो इनका वोट बैंक है रामविलास पासवान का, ये इनके भाई को मिलेगा का साथ देंगे या फिर चिराग पासवान का। तो इसमें दो राय नहीं है, चिराग पासवान के साथ ही हमदर्दी जुड़ी हुई है और चिराग पासवान के साथ ही ये वोटर जाएगा, अधिकतर वोटर। इसका उदाहरण आप लोग देख सकते हैं उत्तर प्रदेश में अखिलेश यादव और शिवपाल यादव के बीच किस तरह से चली। और आपने देखा होगा महाराष्ट्र में उद्धव ठाकरे और राज ठाकरे दोनों के बीच किस तरह से चला खींचतान। लेकिन आपने अंत में देखा है कि जो शिवसेना थी उसका वोटर था वो उद्धव ठाकरे के साथ आया। तो आप समझ रहे हैं, एक तरह से आप कह सकते हैं कि उत्तर राज्य जो राजनीतिक उत्तराधिकारी होता है पिता के बाद पुत्र में ही रहता है, ना कि भाई में। ठीक है, अब देखिए पार्टी किसके हिस्से में जाती है, नहीं आती है, क्या होता है, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। तो आज की इस क्लास में हम लोग चिराग पासवान के बारे में कुछ बातें जान लेते हैं, क्योंकि आप जानते हैं कि पहले ये अभिनेता भी रहे हैं, इन्होंने फिल्मों में काम भी किया है, एक मूवी भी इनकी आई हुई थी, काफ़ी चर्चा में रही थी, समझ रहे हैं आप लोग। और बिहार के बारे में कुछ पॉइंट बता देता हूं आप लोगों को। देखिए हमारे प्यारा भारत, इसमें आप देखेंगे तो ये बिहार आपको देखने को मिलेगा। वैसे आपको बताऊं कि बिहार नाम का एक स्टेट बहुत पहले से रहा है। आप सभी जानते हैं कि बारह बाईस मार्च 1912 से बिहार को आप लोग सुनते आ रहे हैं, लेकिन राज्य आज़ादी के बाद की बात कर रहा हूं, राज्य का दर्जा मिलता है 26 जनवरी 1950 को बिहार को। ठीक है, और इसकी राजधानी आप सभी जानते हैं पटना है। और इसमें अगर हम बात करें तो यहाँ आपको विधानसभा सीटें 243 देखने को मिलेगी और विधान परिषद भी यहाँ, तो विधान परिषद आपको 75 सीटें देखने को मिलेगी। और राज्यसभा में आप देखिए तो 16 सीटें देखने को मिलेगी और लोकसभा में 40 सीटें देखने को मिलेगी। ठीक है, और इससे अगर हम लोग लगे राज्यों की बात करें तो उत्तर प्रदेश से इसकी सीमा लगती है और झारखंड से और पश्चिम बंगाल से। ठीक है, और इसकी अंतर्राष्ट्रीय सीमा की बात करें तो आप देखेंगे कि नेपाल से इसकी सीमा लगती है।
इस तरह के क्वेश्चंस क्या होते हैं कि आपकी परीक्षा में कई बार पूछ लेते हैं कि बिहार की सीमा कितने राज्यों से लगती है या इसकी अंतर्राष्ट्रीय सीमा किस देश से लगती है, तो इनके बारे में कम से कम मालूम होना चाहिए। और आप बिहार से आ रहे हैं और बिहार पीसीएस देते हैं या कोई और एग्जाम देते हैं तो ज़रूर आप लोगों को इसके बारे में थोड़ा बहुत जानकारी होना चाहिए, ठीक है। तो चिराग पासवान, देखिए इन्हें आप लोगों ने देखा भी होगा, कई जगह देखा होगा। और बिहार में जो अभी विधानसभा चुनाव हुए थे तब आपने ज़रूर देखा होगा, मोदी को इन्होंने अपना राम कहा था, खुद उनका हनुमान बताया था। तो देखिए हनुमान वो हनुमान मत लगा लेना, इसका मतलब राजनीतिक हनुमान, समझ रहे हैं। तो इनका पूरा नाम ये लिखते हैं चिराग कुमार पासवान, और इनका जन्म होता है 31 अक्टूबर 1982 को, ठीक है। और इनका जन्म स्थान है खगड़िया, बिहार, आप लोगों ने सुना भी होगा। और आप सभी जानते हैं इनके पिता रामविलास पासवान और माता रीना पासवान। इनकी अगर हम लोग शिक्षा की बात करें तो national institute of open schooling से इन्होंने स्कूलिंग की, और उसके बाद आप देखेंगे झांसी बुंदेलखंड विश्वविद्यालय की इंजीनियरिंग और प्रौद्योगिकी संस्थान से इन्होंने बीटेक किया। लेकिन मैं कहीं पढ़ रहा था कि बीटेक पूरा नहीं किया इन्होंने, तो ये भी आप लोगों को मालूम होना चाहिए मुझे लगता है। और इनके व्यवसाय की बात करें तो आप सभी जानते हैं कि अभिनेता, और मुझे लगता है कि पैसा कमाने की बात करें तो अभिनेता से जल्दी तो वो नेता में मतलब पॉलिटिशियन कमा लेते हैं। पॉलिटिशियन जल्दी अगर किसी को पैसा वाला बनना है तो वो राजनीति ही करे, क्योंकि आप देखते हैं कि रातों रातों राजनेता कहाँ पहुँच जाते हैं। तो ये अभिनेता यानी कि ये जो भी बॉलीवुड में रहे जितने समय तक, ये वहाँ सक्सेस नहीं हो पाए हैं। और राजनीतिक भी हैं, राजनेता भी हैं। और इनकी एक फिल्म आई हुई थी, आप लोगों ने देखा भी होगा, Miley Naa Miley Hum, ठीक है। इनके राजनीतिक दल की बात करें तो लोक जनशक्ति पार्टी, जिसको आप देख रहे हैं कि जिसको विवाद चल रहा है जिसको लेकर, तो उसकी बात की जा रही है। तो लोक जनशक्ति पार्टी की अध्यक्ष हैं अभी तक, राष्ट्रीय अध्यक्ष, ठीक है। आने वाले समय में क्या होता है ये तब देखना। और आपको बता दूं, ये लोक जनशक्ति पार्टी चिराग पासवान के पिताजी जो रामविलास पासवान थे उनके द्वारा बनाई गई थी, सन 2000 की बात है, ठीक है। और अभी आप जानते हैं कि ये लोकसभा सदस्य हैं, तो दो बार 2014 में भी लोकसभा सदस्य बने थे, 2019 में जो लोकसभा सदस्य लोकसभा का चुनाव हुआ था उसमें भी ये चुने गए थे। तो इनका निर्वाचन क्षेत्र है जमुई, बिहार। और आपको एक और बात, बात बता दूं, लोकसभा सदस्यों का चुनाव डायरेक्ट जनता के द्वारा होता है, ठीक है, ये भी आप लोग याद रखिए। और आप लोग अगर वोटर लिस्ट में आपका नाम जुड़ चुका है तो आप लोग वोट डालने भी जाते होंगे। विधायक जो आपकी विधानसभा के होते हैं, विधानसभा सदस्य को भी आप लोग चुनते हैं और आप लोग लोकसभा सदस्य को चुनते हैं, लेकिन राज्यसभा सदस्य का चुनाव आप डायरेक्ट नहीं करते हैं, इसका चुनाव आपके जो विधायक होते हैं वो मिलकर करते हैं। ठीक है, अगर हम लोग इनके राजनीतिक सफर की बात करें तो आप सभी जानते हैं कि जो सोलहवीं लोकसभा थी, 2000 चुनाव 2014 में हुआ था, जिस समय आप देख रहे थे कि बीजेपी की काफी लहर चल रही थी और प्रधानमंत्री के चेहरा मोदी साहब थे, तो उस समय एनडीए में शामिल हो जाते हैं। और 2014 में चिराग पासवान पहली बार जमुई से लोकसभा सदस्य बनते हैं और इसीलिए इनके पिताजी को आप देखेंगे मौसम वैज्ञानिक कहा जाता था। क्यों कहा जाता था? क्योंकि आप देखेंगे कि उन्होंने जब तक अपनी राजनीतिक यात्रा की है तब वो किसी ना किसी सरकार में मंत्री जरूर रहे हैं, चाहे वो आपका एनडीए हो, यूपीए हो। एनडीए यूपीए के बारे में भी कुछ बता देता हूं। देखिए एनडीए में क्या है कि आपकी जो बीजेपी है ये मेन घटक है, उसमें मेन दल है, मुख्य दल है, और बाकी आप देखते हैं कि इससे जो जुड़े हुए दल हैं इसे मिलाकर आपका एनडीए बनता है। यूपीए की बात करें तो आप सभी जानते हैं कि कांग्रेस इसका मेन एक तरह से दल है और बाकी इसमें जुड़ जाती हैं पार्टियां, तो इसे यूपीए कह देते हैं। ठीक है, तो आप देख सकते हैं कि पहले यूपीए में मंत्री रहे इनके पिता, फिर आप देख सकते हैं एनडीए में, तो आप समझ सकते हैं कि एक तरह से ये हर सत्ता में मंत्री का पद मिला है इन्हें। फिर आप देखेंगे 2014 में ही इन्हें सतर्कता और निगरानी कक्ष जमुई के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया था। ठीक है, चुनाव जीतने के बाद 2014 में आप देखेंगे कि ये सदस्य बनते हैं हिंदी सलाहकार समिति और आर्थिक मामलों के विभाग और वित्तीय सेवाओं एवं वित्त मंत्रालय के। 2014 में चौदह में ही आप देखेंगे पारिवारिक स्थानीय क्षेत्र विकास योजनाओं के सदस्य पर समिति के सदस्य भी बनते हैं। ये 2014 की लोकसभा चुनाव के बाद की बात है। ठीक है, और 2015 में आप देखेंगे कि विज्ञान और प्रौद्योगिकी पर्यावरण वन पर स्थायी समिति के सदस्य बनते हैं। और 2019 में आप देखेंगे चिराग पासवान दोबारा से जो सत्रहवीं लोकसभा का चुनाव होता है उसमें लोकसभा सदस्य बनते हैं। फिर से जमुई इनकी निर्वाचन क्षेत्र होता है। ठीक है, और आप देखेंगे कि कुछ समय बाद इनके पिता की तबीयत मतलब एक तरह से स्वास्थ्य स्थिति बिगड़ने लगी थी, तो इन्होंने लोक जनशक्ति पार्टी का राष्ट्रीय अध्यक्ष अपने बेटे को बनाया, यानी कि चिराग पासवान को। यहां से आप लगा सकते हैं अंदाजा कि अगर बाप अगर अगर रामविलास पासवान किसी और को अपनी राजनीतिक एक तरह से जो भी है आपकी देश देना चाहते, तो वो दे सकते थे अध्यक्ष पद, लेकिन आप देखते हैं कि अपनी विरासत का उन्होंने वारिस किसे चुना? चिराग पासवान को। और एक अभी आप समझ सकते हैं कि हमदर्दी जुड़ी हुई है। और मुझे लगता है कि आप समझिए कि ये लोग कहते हैं कि चिराग पासवान में वो एक तरह से मेच्योरिटी नहीं है, राजनीतिक सफर जानकारी या समझ नहीं है, लेकिन अभी उन्होंने जो फैसला लिया है मुझे लगता है कि उससे काफ़ी समझ है कि आप समझिए कि अभी चाचा ने पार्टी तोड़ी है, इस समय वो आशीर्वाद यात्रा भी आशीर्वाद यात्रा भी शुरू कर रहे हैं, हमदर्दी पूरी बटोरने की कोशिश की जा रही है उनके द्वारा। समझ रहे हैं आप लोग? और आप समझ सकते हैं कि अभी ज़्यादा टाइम हुआ भी नहीं है रामविलास पासवान को गए, तो लोगों की एक तरह से क्या है कि लोग जुड़े भी हैं भावनाओं से। आप जानते हैं कि हमारा भारत में लोग भावनाओं से ज़्यादा आप समझ सकते हैं कि जुड़ जाते हैं। आपने देखा होगा कि जब इंदिरा गांधी की हत्या होती है उसके बाद कांग्रेस को बहुमत बड़ा अच्छी तरह से जीत मिलती है। राजीव गांधी के बाद आप देख सकते हैं, या फिर आप लोग 2014 में देख लीजिए, 2019 में देख लीजिए, लोगों की मतलब आप समझ सकते हैं कि भावनाएँ कुछ ज़्यादा ही रहती हैं। तो इस समय आप देख सकते हैं आप लोग कि क्या होता है, ये तो आने वाला समय ही बता सकता है। लेकिन अभी तक आपका जो भी चिराग की राजनीतिक सफ़र चला है उसके बारे में एक सामान्य जानकारी दे दी है। और देखिए मैं डायरेक्ट इन्हें नहीं जानता हूँ, अगर इनकी बायोग्राफी में कुछ कमी हुआ करे तो आप लोग नीचे लिख दिया करिएगा, ठीक है। हर किसी के बारे में जानना बड़ा मुश्किल रहता है। अगर आप लोग इन्हें पर्सनल जानते हैं या आप बिहार से आते हैं तो आप लोग बता सकते हैं कुछ अगर छूटा हो तो, ठीक है। चलिए हम लोग मिलते हैं, एक और शख्स है बिहार में, पप्पू यादव, जिसका बैकग्राउंड कुछ भी रहा हो, लेकिन आप समझ सकते हैं कि अभी स्थिति क्या बनी हुई है। अभी तो आप लोग उसे मदद के रूप में, मसीहा के रूप में देखते हैं, तो उसके बारे में भी जाना करिएगा, ठीक है।